Hello everyone, I am Dharmendra, trainer of AiHouse India. आज हम AiHouse Software की मदद से आज हम जानेंगे कि आर्क शेप्स में वॉल को कैसे क्रिएट करते हैं। तो अब हम चलते हैं AiHouse के इंटरफेस पे। ये हमारा AiHouse का इंटरफेस है। यहाँ से हम एक क्रिएट करते हैं वॉल को और इसे स्प्लिट कर लेते हैं। स्प्लिट करने के बाद इसमें से हम कुछ आर्क के साइज़ में दिखाएंगे। ये स्प्लिट कर लिए, ये दो, दो पार्ट में हो गया। इसे थोड़ा सा हम ड्रैग कर लेंगे। अब ड्रैग करने के बाद हम इस वाल को आर्क के शेप में देंगे। Arc Wall है, यहाँ पे क्लिक करके ये जो आपका आर्क है इसकी लेंथ को कम ज़्यादा कर सकते हैं। जो वैल्यू आप इसमें पुटअप करेंगे उतनी लेंथ पे वो आर्क हो जाएगा। और इसे अगर स्ट्रेट लाइन करना चाहते हैं तो फिर से उसी पे क्लिक करेंगे तो स्ट्रेट लाइन में हो जाएगी। हम इसे एक आर्क शेप दे सकते हैं, जैसे हम बालकनी का यूज करना चाहें या उसमें हाफ वॉल करके उस पर रेलिंग रखना चाहें तो ये भी हम अभी करके दिखाएंगे आपको। तो ये हम कुछ साइजेस चेंज कर लेते हैं। और इसके बाद अगर कॉर्नर पे आपको वॉल है, जैसे यहाँ पे टर्निंग है, तो टर्निंग पे आपको आर्क चाहिए, जो हमारी दीवार है वो घूम कर आए, तो वो भी हम दिखाते हैं कैसे होगा। यहाँ पे हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे और लाइन ड्रॉ करने के बाद हम इसे उतने एरिए में आर्क देंगे जिस एरिए में उसकी मेज़रमेंट रहेगी। हम यहाँ से इसकी वैल्यू को कम कर लेंगे, वो उतने साइज़ में टर्न हो जाएगा। हंड्रेड हमने कर लिया है और इस लाइन को हम डिलीट कर लेंगे। जो एक्स्ट्रा वॉल्स हैं इसे हम डिलीट कर लिए। और फिर इसे क्लिक करके भी आप कम ज़्यादा लेंथ रख सकते हैं जितना चाहिए। अगर हमको टू हंड्रेड चाहिए तो टू हंड्रेड पे भी आर्क इसको ले सकते हैं। और एक चीज़ है, इसे अगर हम बालकनी बनाना चाहते हैं तो वो कैसे बनाते हैं वो हम दिखाते हैं। यहाँ से हाफ वॉल करेंगे और इसकी हमारी हाइट है, यहाँ से हम हाइट जो चेंज करना चाहें वो कर सकते हैं। नौ सौ हम फ़िलहाल रखते हैं, नाइन हंड्रेड थ्री डी में दिखाते हैं आपको। और यहाँ पे आप रेलिंग फिर इसके ऊपर रख देंगे तो ये आर्क शेप में आपकी हो जाएगी बालकनी का शेप्स। तो इस तरह से आप आर्क का यूज कर सकते हैं, जैसे आप थ्री डी में देख रहे होंगे।